हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh Asst.Professor अपने यूट्यूब चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। आज प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत के TET एवं C.TET में पूछे गए प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। आप सभी को पता है trial and error theory of learning, जिसके की जो प्रतिपादक थे वह है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक थे और उन्होंने कैट पर प्रयोग किया था। इनका सबसे ज़्यादा जो नियम प्रसिद्ध था वह है सीखने के प्राथमिक नियम। तो सबसे पहले आपके सामने जो स्क्रीन पर पहला प्रश्न है वह है, आप देख रहे हैं, अधिगम में प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है पावलो, दूसरा है हेगार्टी और तीसरा है थॉर्नडाइक और चौथा है हल। तो यहाँ पर यह प्रश्न यूपी TET 2016 में पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो सही ऑप्शन है, जैसा भी अभी मैंने आपको बताया भी, वह है आपका थॉर्नडाइक। इनका पूरा नाम एडवर्ड ली थॉर्नडाइक था। प्रश्न संख्या दो, थॉर्नडाइक का सिद्धांत इनमें से किस वर्ग के तहत सूचीबद्ध किया जाता है। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है व्यवहारिकता का सिद्धांत, दूसरा है ज्ञानात्मक सिद्धांत और तीसरा है मनोविश्लेषण सिद्धांत और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो पहला ऑप्शन बिल्कुल ही सही है, व्यवहारिकता का सिद्धांत। थॉर्नडाइक का जो सिद्धांत है वो व्यवहारिकता के सिद्धांत के अंतर्गत आता है। यह प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है और जो लिखित परीक्षा हुई थी, खासकर 27 मई 2018 को अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो वैकेंसी आई थी, उसमें यह प्रश्न पूछा गया था कि अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रणेता कौन हैं। तो जैसा अभी मैंने आपको बताया भी है कि अधिगम के प्राथमिक सिद्धांतों के प्रणेता ई एल थॉर्नडाइक थे, एडवर्ड ली थॉर्नडाइक। बिल्कुल ही राइट है और बहुत ही अच्छा प्रश्न भी है, आने वाले जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उसमें पूछा भी जा सकता है। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा गया था इसी लिखित भर्ती परीक्षा में कि सीखने के प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का प्रतिपादन किया किसने किया, जैसे आपको सामने लिखा हुआ है trial and error theory of learning. तो यहाँ पर इसके जो प्रतिपादक हैं वह है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक, बिल्कुल ही राइट है। यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न संख्या पाँच भी बहुत महत्वपूर्ण है, जैसा आप सब लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं। निम्न में से कौन सा सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है? और जैसा आपको पता है मुख्य नियम को ही प्राथमिक नियम बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहला दिया हुआ है तत्परता का नियम, दूसरा है अभ्यास का नियम, तीसरा है बहु अनुक्रिया का नियम और चौथा है प्रभाव का नियम। और यह प्रश्न यूपी TET दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है। तो आपको पता है सीखने के प्राथमिक नियम या मुख्य नियम कौन-कौन से होते हैं। तीन नियम होते हैं। पहला है तत्परता का नियम, दूसरा है अभ्यास का नियम और तीसरा है प्रभाव का नियम। इसका मतलब कौन शामिल नहीं है, तो यह आंसर बिल्कुल सही है, बहु अनुक्रिया का नियम सीखने के मुख्य नियमों में शामिल नहीं है। इसके अलावा इसी प्रश्न को दूसरे तरीके से भी यूपी टेट 2016 में पूछा गया था, जैसा आपके सामने स्क्रीन में है कि निम्नलिखित में कौन सा सीखने का नियम नहीं है। यहाँ पर भी देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है तत्परता का नियम, दूसरा है तनाव का नियम, तीसरा है प्रभाव का नियम और चौथा है अभ्यास का नियम। तो जैसा आपको पता है कि सीखने का नियम नहीं है, उसके अंतर्गत बताया प्राथमिक नियम के अंतर्गत तत्परता का नियम आता है, प्रभाव का नियम आता है, अभ्यास का नियम आता है। तो इसका मतलब तनाव का नियम नहीं आता है, तो ये बिल्कुल ही राइट है। यहाँ पर तनाव का नियम आप जो है टिक कर देंगे, जो कि यूपी टेट 2016 में पूछा गया है। प्रश्न संख्या सात, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार, देखिए स्पेस यहाँ छूटा हुआ है, यहाँ पर आपको फिल करना है, के द्वारा किया गया। यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक, दूसरा है जीन पियाजे और तीसरा है जे बी वाटसन और चौथा है लेव वायगोत्स्की। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वह है एडवर्ड ली थॉर्नडाइक। और ये अभ्यास की जो बात कही जा रही है, इन्होंने कहा है करत करत अभ्यास के जड़मत हो सुजान और रसरी के आवत जात से सिल पर पड़ा निशान। तो ये अभ्यास के नियम में उन्होंने बताया है कि अभ्यास करने से त्रुटियों में कमी आती है। प्रश्न संख्या आठ, सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यूपी टेट 2013 में पूछा गया है। तो यहाँ पहला ऑप्शन जो दिया है अभ्यास कार्य से, दूसरा है परिणाम की अपेक्षा से और तीसरा है प्रशंसा से और चौथा है तत्परता तत्परता से, रेडीनेस। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वह है सीखने का प्राथमिक मूलभूत नियम संबंधित है तत्परता से, बिल्कुल ही आपका राइट है रेडीनेस। प्रश्न संख्या नौ, अधिगम में यहाँ पर देखिए स्पेस छूटा हुआ है, ने प्रभाव का नियम दिया था। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला पावलो, दूसरा है स्किनर, तीसरा है वाटसन और चौथा है थॉर्नडाइक। और यह प्रश्न यूपी टेट 2016 में पूछा भी गया है। तो जो इसका सही ऑप्शन है वह है आपका थॉर्नडाइक, बिल्कुल ही राइट है, क्योंकि आज हम लोग थॉर्नडाइक के ऊपर आए हुए प्रश्नों पर ही चर्चा कर रहे हैं।
प्रश्न संख्या दस, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर है कि यह यूपी टेट 2014 में पूछा भी गया है। सीखने के नियम दिए हैं, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है पावलो, दूसरा है स्किनर, तीसरा है थॉर्नडाइक और चौथा है कोहलर। तो आपने जो सोचा वो बिल्कुल सही है, थॉर्नडाइक बिल्कुल ही इसका राइट ऑप्शन है। प्रश्न संख्या ग्यारह, प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या है? और यह प्रश्न बिहार टेट 2011 में और D S S S B P R T में भी पूछा गया है, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये। तो पहला है यहाँ पर अभ्यास, दूसरा है प्रेरणा, तीसरा है लक्ष्य और चौथा है वाद विवाद। जो इसका सही ऑप्शन है वह है प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य होता है। लक्ष्य बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है ये। प्रश्न संख्या बारह और खासकर आज थॉर्नडाइक पर आधारित अंतिम प्रश्न, निम्न में से कौन सा सीखने के नियम में सम्मिलित नहीं है? यहाँ पर देखिए, यह प्रश्न बिहार टेट 2013 में पूछा गया है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने दिख रहे हैं। पहला है अभ्यास, दूसरा है तत्परता और तीसरा है खेल और चौथा है प्रभाव। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है सीखने के नियम में सम्मिलित नहीं है वह है आपका खेल, बिल्कुल ही राइट है, क्योंकि आपको पता है सीखने के नियम में अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम सम्मिलित होते हैं, सिर्फ खेल यहाँ पर सम्मिलित नहीं होती है। तो आज हम लोगों ने खासकर विविध टेट परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों जो कि आपको पता है प्रयास एवं त्रुटि से संबंधित थे, जिसके प्रतिपादक थॉर्नडाइक महोदय थे, और प्रयास एवं त्रुटि के जो सिद्धांत है उसको दो तीन नामों से और भी नाम से जाना जाता है। अगर उस नाम से ही पूछा जाए तो आप उसको भी आप उसका आंसर दे सकते हैं। जैसे इस प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत को हम जो है Connectionism के नाम से भी जानते हैं, Bond Theory Of Learning के भी नाम से जानते हैं, S R theory of learning के नाम से भी जानते हैं, या stimulus response theory of learning के नाम से भी जानते हैं। अगर किसी भी प्रकार की आपको साइकोलॉजी में, चाइल्ड साइकोलॉजी में अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो मेरे खासकर 12 साल के अनुभव को ध्यान में रखते हुए कोई भी प्रश्न कभी भी आप मुझे मैसेज के द्वारा पूछ सकते हैं, जिसका मैं भरसक सही आंसर देने का प्रयास करूंगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे और सबसे पहले मिले। तो आज खासकर हमने प्रयास एवं त्रुटि का जो सिद्धांत था और थॉर्नडाइक से संबंधित कुछ प्रश्नों को हल किया। आगे भी हम इसी प्रकार से प्रश्नों को हल करते रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.